Hello everyone, welcome back to my channel. तो कंटिन्यू करते हैं हमारे Insight IAS की अक्टूबर मंथ की मैगजीन। आज जो पोर्शन स्टार्ट करेंगे वो रहेगा हमारा गवर्नमेंट स्कीम एंड इनिशिएटिव। जो पॉलिसीज़ गवर्नमेंट ने चलाई हैं उन सारी स्कीम या फिर पॉलिसीज़ या फिर इनिशिएटिव को हम देखेंगे। इनमें सबसे पहला जो हमारा टॉपिक है वो है UIDAI जो है इन्होंने टॉप किया है किस रैंक में, ग्रीवियंस रेड्रेसल इंडेक्स। ये निकालता कौन है ये भी इंपॉर्टेंट है। Department of administrative reforms and public grievances ये जो है इस इंडेक्स को निकालता है और इसमें ये जो UIDAI है इस बार इन्होंने टॉप किया है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, याद रखने वाला है। स्पेशली जो प्रीलिम्स एग्जाम होता है उसमें ये पूछा जा सकता है, बताइए अभी ग्रीवियंस रेड्रेसल इंडेक्स है उसमें किसने टॉप किया है, तो याद रखना UIDAI ने टॉप किया है। ठीक है, क्लियर। चलिए अब बात कर लेते हैं UIDAI के स्ट्रेंथ। ठीक है, UIDAI जो हमारी है ये grievance redressal ecosystem comprise of UIDAI headquarter in the regional offices, technological centre. अब बात करें ये जो ग्रीवियंस रेड्रेसल प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, इसके लिए इन्होंने रीजनल ऑफिसेज बना रखे हैं, टेक्नोलॉजिकल सेंटर बना रखे हैं, जिसके कारण जो ग्रीवियंसेस आते हैं स्पेशली सिटीजन की तरफ से उनको बहुत एफिशिएंटली या फिर बहुत इफेक्टिव मैनर में ये जो है रिजॉल्व करते हैं। और ऐसा एस्टिमेट लगाया गया कि ये जो UIDAI है इन्होंने एक वीक के अंदर 92% जो ग्रीवियंसेस थी उनको एड्रेस किया या फिर उनको रिजॉल्व किया। अब इसमें ना बहुत सारी चीज़ें यूज़ करते हैं, फॉर एग्जांपल फ़ोन कॉल्स हो गया, ईमेल हो गया, चैट बॉक्स हो गया, वेब पोर्टल हो गया, ठीक है, etcetera for lodging, tackling, resolving the grievances. ठीक है, तो ये सारी की सारी चीज़ें जो ग्रीवियंसेस वगैरह आते हैं इनके पास, तो इनको रिजॉल्व करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, इट है it has launch the IVRS services in twelve, twelve languages. ठीक है, तो UIDAI ने IVRS service जो है स्टार्ट करी है 12 लैंग्वेज में। तो ऑब्वियस ही बात है जब ये इतनी सारी जो फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करेगा ग्रीवियंसेस के लिए तो ऑब्वियस ही बात है ग्रीवियंस रेड्रेसल मैकेनिज्म और ज़्यादा बूस्ट हो जाता है। और ये जो है आप एग्जाम्पल लिख सकते हो, परफेक्ट एग्जाम्पल है जब आप एथिक्स लिखो। ठीक है, एथिक्स में ये एग्जाम्पल यूज़ कर सकते हो कि कैसे UIDAI जो है हमारा ये कितना एफिशिएंटली काम कर रहा है ग्रीवियंस रेड्रेसल जो हमारा ब्यूरोक्रेसी है उसको एड्रेस करने के लिए। क्योंकि देखिए अगर हमारे मतलब स्पेशली ब्यूरोक्रेसी में अगर ग्रीवियंस रेड्रेसल मैकेनिज्म नहीं होता तो सिटीजन जो सेंट्रिक सर्विसेज है उनमें बहुत ज़्यादा डिले हो जाता है, और जब डिले हो जाता है ना तो करप्शन, रेड टेपिज्म जैसी चीज़ें इंक्रीज होती हैं। तो ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल हो सकता है when the matter comes to ethics. ठीक है, अब बात कर लेते हैं UIDAI के बारे में। UIDAI की बात करें तो ये 2009 में फाउंड किया गया था, ठीक है, और बाद में 2016 में स्टैट्यूटरी बन गया अंडर आधार एक्ट। ठीक है, तो ये भी याद रखना है आपको, जो UIDAI है ये स्टैट्यूटरी बॉडी बन गया था 2016 में under Aadhaar act. It mandated to assign 12 digit unique identification number, जिसको हम आधार नंबर बोलते हैं, to all resident of India. और आपको पता होगा हमारे जो आधार कार्ड में 12 नंबर का जो डिजिटल कोड होता है या फिर डिजिटल नंबर होता है वो इसी के द्वारा हमको जो है अलॉट किया जाता है। और ये जो हमारा UIDAI है मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक और इन्फॉर्मेशन है उसके अंडर में आता है। ठीक है, तो यही चीज़ें आपको याद रखनी है और आपको चीज़ें ज़्यादा याद नहीं रखनी। अब बात कर लेते हैं प्रीलियम का क्वेश्चन, ठीक है। यहाँ पे बहुत अच्छा फ्रेम किया हुआ है। मैं आपको एडवाइस करूँगा कि आप खुद से अटैम्प्ट करिए, ठीक है। जो आंसर लिखा है उस पर मत जाइएगा, ठीक है। मैं यहाँ पे मिटा देता हूँ, थोड़ा आंसर दिख रहा है, ठीक है। अब इसको अटैम्प्ट करिए, ठीक है। अब देखिए प्रीलियम का अटेम्प्ट करने का ना सबसे बढ़िया तरीका होता है कि आप ना जो एक्सट्रीम स्टेटमेंट्स हैं उनको फाइंड करो, ठीक है। मैं आपको स्टेटमेंट पढ़ देता हूँ, फिर आप खुद से सोचना कि इसका आंसर क्या हो सकता है। देखिए एक्सट्रीम स्टेटमेंट फाइंड करनी है, मैं फिर बोल रहा हूँ आपको। पहला स्टेटमेंट बोल रहा है Aadhaar mandate can not be store more than three month, ठीक है, पहला स्टेटमेंट, और आपको करेक्ट बताना है, ठीक है। ये भी याद रखना कि करेक्ट पूछा आपसे, इनकरेक्ट पूछा है। दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है state can not enter into any contact with the private corporation of for sharing the Aadhaar data. तीसरा statement Aadhaar is mandatory for obtaining insurance product. और चौथा बोल रहा है Aadhaar is mandatory for getting benefit funded out of the consolidated fund of India, ठीक है। तो आप सोचिए, देखिए इसके आपके हिसाब से आंसर क्या होगा, आप खुद मार्क करिए, फिर मैं आपको आंसर बताता हूँ। देखिए सबसे पहले मैंने बताया था ना कि एक्सट्रीम स्टेटमेंट फाइंड करनी है, ठीक है। आप सोच के देखिए आधार का जो मेटा डेटा होता है क्या तीन महीने से ज़्यादा स्टोर नहीं हो सकता, ठीक है। कई केसेस में नहीं भी किया जा सकता और कई केसेस में हो सकता है, बट यहाँ पे देख लिया, देख लीजिए क्या लिखा है, कैन नॉट बी स्टोर। तो ये बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम स्टेटमेंट हो गई। तो आप देख कर ही बता सकते हैं कि पहली स्टेटमेंट क्या है, गलत है। तो जहां पहला हो वो गलत कर दो, ये भी गलत हो गया और ये भी गलत हो गया। अब बच्चे हमारी बी या सी। अब देखिए तीसरे पे जाइए, Aadhaar is mandatory for obtaining insurance product. आप सोचिए देखिए कोई भी इंश्योरेंस प्रोडक्ट लेने जाएंगे या फिर कोई भी इंश्योरेंस सर्विसेज लेने जाएंगे तो उसके लिए क्या आधार मैंडेटरी है? ऐसा तो हमने कहीं भी नहीं देखा। इवन बहुत सारे इंश्योरेंस होते हैं जिनके लिए आधार के मांगते भी नहीं है वो लोग। अगर आधार के आपका ऑल्टरनेट है, फॉर एग्जांपल आपका ड्राइविंग लाइसेंस या फिर दूसरी चीज़ें जो मांगते हैं, उससे भी हो जाता है इंश्योरेंस का काम। तो कहने का मेरा मतलब यह है कि तीसरी स्टेटमेंट भी हमारी बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम है क्योंकि इसमें मैंडेटरी बोला है, ठीक है। तो इसको भी गलत कर दीजिए, आपका आंसर क्या बचा, ऑप्शन बी ही है आप, आपका आंसर, ठीक है। तो वही है मेरा कहने का मतलब, option B is the correct answer. यहाँ पे टू एंड फोर लिखा था जो मैंने मिटा दिया, ठीक है। ऐसे ही आपको प्रीलिम्स एग्जाम में भी अटेम्प्ट करना है। मैं आपको एडवाइस करूंगा जब आप टेस्ट सीरीज सॉल्व करते हैं तो एक्सट्रीम स्टेटमेंट फाइंड करने की कोशिश करा करिए, ठीक है, क्लियर। चलिए अब बात कर लेते हैं हमारा next initiative Bharat skill forum के बारे में। It is a digital knowledge sharing platform for IT training trainers and industry launched the Director, Directorate General of Training under the Skill Development and Entrepreneurs. It will facilitate skill by sharing the content in various forms like notes, PDF and videos. Next हमारा जो टॉपिक है that is Swachh Survekshan Gramin 2022 award, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको याद रखनी है कि ये जो हमारा बड़े-बड़े स्टेट हैं लार्ज स्टेट कैटेगरी में, जो हमारा तेलंगाना है इसने जीता है हमारा स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण अवार्ड 2022, ठीक है, फॉलोड बाय हरियाणा और तमिलनाडु, ठीक है। तो तीन चीज़ें याद रखनी है, स्पेशली जो यूपी पीसीएस या फिर जो पीसीएस के एग्जाम दे रहे हैं स्पेशली, ठीक है, वो ज़रूर से याद रखना कि जो हमारा स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण है उसमें सबसे जो फर्स्ट कैटेगरी लेके आया वो हमारा तेलंगाना, ठीक है, उसके बाद है हमारा हरियाणा और तीसरे नंबर पे हमारा तमिलनाडु, ठीक है। तो याद रखने वाला कैटेगरी भी याद रखना, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है याद रखना। अब बात कर लेते हैं स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण अवार्ड 2022 के बारे में। Ranks the state and district on the basis of their performance, ठीक है, कौन कौन सी परफॉर्मेंस, दोनों चीज़ देखा गया इसमें, क्वांटिटेटिव परफॉर्मेंस और क्वालिटेटिव परफॉर्मेंस। देखिए कई बार होता क्या है कि हम लोग सिर्फ नंबर नंबर देख लेते हैं बट क्वालिटी जो है वो उसमें नहीं देखी जाती। बट ये जो अवार्ड है वो दोनों के बेसिस पे दिया जाता है, कितना आपने नंबर अचीव किया है फॉर एग्जांपल क्वांटिटी, और उसी के साथ साथ कितना क्वालिटेटिव वर्क किया है, ठीक है। और अगर बात करें स्मॉल स्टेट या फिर यूनियन टेरिटरी की, तो ये याद रखना है आपको कि जो अंडमान निकोबार है वो जीता है स्मॉल स्टेट और हमारे यूनियन टेरिटरी की कैटेगरी में, ठीक है। कौन सा अवार्ड? स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण अवार्ड 2022, ठीक है। तो दोनों चीज़ें याद रखनी है। सबसे अगर लार्जेस्ट स्टेट की बात करें तो तेलंगाना फर्स्ट पे आया, ठीक है, फॉलोड बाय हरियाणा एंड तमिलनाडु। और अगर बात करें small state and union territory की तो अंडमान निकोबार ने ये अवार्ड जीता है, ठीक है, followed by Dadra Nagar Haveli, Daman and Diu and Sikkim, ठीक है, क्लियर। चलिए अब बात कर लेते हैं स्वच्छ भारत स्वराज मिशन ग्रामीण फेज टू के बारे में, ठीक है। स्पेशली ये एम्फोसाइज किया जाता है कि कैसे हम सॉलिड लिक्विड जो प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट है स्पेशली रूरल एरिया में, उसको कैसे एडिक्वेटली जो है फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर सकते हैं ताकि उसको जो सॉलिड और लिक्विड वेस्ट है उसको अच्छे से मैनेज किया जा सके। और अगर बात करें इसकी इम्प्लीमेंटेशन की, जो ग्रामीण फेज़ टू है, स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण फेज़ टू, इसकी जो इम्प्लीमेंटेशन है ये रहेगा 2021 से लेकर 2024-25 तक, ठीक है। तो ये भी याद रखना। और फंडिंग पैटर्न की बात करें तो ज़्यादातर यही रहता है, ठीक है। अगर बात करें यूनियन टेरिटरी की तो हंड्रेड परसेंट पैसा जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट देती है। और अगर दूसरे स्टेट और की बात करें, जैसे एग्जांपल दूसरे जो स्टेट है हमारे, उसमें चालीस साठ का जो है हमारा फंडिंग पैटर्न रहता है। चालीस जो होगी हमारी स्टेट गवर्नमेंट देगी और साठ परसेंट जो पैसा हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट देगी। अगर बात करें नॉर्थ ईस्टर्न या फिर हिमालयन स्टेट की तो यहाँ पे नाइन्टी परसेंट जो पैसा हमारा सेंटर देता है और टेन परसेंट जो पैसा वो स्टेट गवर्नमेंट देता है। तो ये फंडिंग पैटर्न जो है ज़्यादातर जो है ज़्यादातर गवर्नमेंट स्कीम में हमारा सिमिलर ही रहता है, ठीक है। अगर बात करें इम्प्लीमेंटेशन की तो यहाँ पे दो जो हमारी मिनिस्ट्री है वो इन्वॉल्व है। सबसे पहला ministry of housing and urban affairs और दूसरा है हमारी जल जल शक्ति जो मिनिस्ट्री है for urban and rural area respectively, ठीक है। तो दो मिनिस्ट्री है, मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति और ministry of housing and urban affairs. तो दो मिनिस्ट्री इन्वॉल्व है, आपको याद रखनी है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं रिलेटेड आर्टिकल की। Indore bagged cleanest city award, ठीक है, जो हमारी इंदौर है उन्होंने क्लीनेस्ट सिटी का जो है अवार्ड जीता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट चीज़ है याद रखना as far as your prelims exam is concern, ठीक है।
अवार्ड जो है, जो हमारा 75 ईयर हुए थे स्वच्छ सर्वेक्षण, ठीक है, या फिर आज़ादी का अमृत महोत्सव जब हम मना रहे थे उस टाइम पे ये जो प्रेसिडेंट ने अवार्ड दिया था, ठीक है। अगर बात करें तिरुपति की तो बेस्ट सिटी अवार्ड जो है सफाई मित्र सर्वेक्षण के जो हमारा सर, सुरक्षा कैटेगरी में जो है हमारा तिरुपति को ये जो है बेस्ट सिटी अवार्ड मिला है। हरिद्वार की बात करें तो बेस्ट गंगा टाउन जो है अवार्ड इसको मिला है हमारा हरिद्वार को, ठीक है। शिवमोगा कर्नाटक की बात करें तो फास्ट मूवर सिटी अवार्ड जो है हमारे शिवमोगा कर्नाटका को मिला है, ठीक है। I hope this all points and awards are clear to you, ठीक है, क्लियर। चलिए अब बात कर लेते हैं हमारा स्वच्छ सर्वेक्षण की, या फिर क्या-क्या क्राइटेरिया जो है इसमें इवॉल्व की, इन्वॉल्व किया जाता है, या फिर जैसे एग्जांपल किन किन कैटेगरी को जांचा पड़ताला जाता है जिसके बाद ये अवार्ड दिया जाता है। फॉर एग्जांपल ओपन डेफिकेशन, ठीक है, या फिर टॉयलेट के कितने क्लीन है या फिर कितने बने हैं। फिर अगला हमारा इंफॉर्मेशन एजुकेशन बिहेवियरल चेंज कितना आया है, capacity building, Swachh Bharat mission, e learning portal, तो ये भी देखा जाता है। फिर अगला है हमारा waste collection, sweeping and transportation, ये भी जो है कंसिडर किया जाता है। फिर M S W processing and disposal, ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं वो कंसिडर करी जाती हैं, उनके बेसिस पे सुरक्षा स्वच्छ सर्वेक्षण जो ग्रामीण अवार्ड है ये दिया जाता है, ठीक है, क्लियर। अगला हमारा लॉज रिगार्डिंग द मूनलाइट, ठीक है। सबसे पहले मैं बता देता हूँ मूनलाइट होता क्या है, फिर बात करेंगे कि लॉज जो हैं उसको, ठीक है। मूनलाइट मतलब आसान भाषा में समझाता हूँ। देखिए मान लीजिए यहाँ पे कोई एक्स इंसान है, अब ये जो है एक सुबह से लेकर शाम तक कोई जॉब कर रहा है, मान लीजिए एक्स वाई जेड, ठीक है, कोई भी जॉब कर रहा है। अब ये जब मान लीजिए ये पाँच बजे जब जॉब से आया तो इसके पास बहुत सारा टाइम है जो ये चाहता है कि भैया मेरे पास कुछ एक्स्ट्रा पैसा आ जाए, ठीक है। तो जब जो पाँच बजे से वो रात मान लीजिए रात के दस बजे तक सोता है, ठीक है, तो पाँच से जो दस बजे तक का ये टाइम फ्री है, तो इसमें क्या करता है ये पार्ट टाइम जॉब जो करता है उसी को कहते हैं मून लाइटिंग, ठीक है, क्लियर। दोबारा बोल देता हूँ, एक जॉब के अलावा जो पार्ट टाइम जॉब या फिर दूसरी जगह जो जॉब करता है पार्ट टाइम, उसी को कहते हैं मून लाइटिंग। फॉर एग्जाम्पल आपने सुन, सुना होगा जोमेटो या फिर स्विगी, बहुत सारे जो है हमारे, हमारे यहाँ के लोग जो हैं, हमारे सिटीज़न जो हैं जॉब के अलावा स्विगी, स्विगी वगैरह पे जॉब करते हैं या फिर स्विगी के जो ऑर्डर वगैरह वो लेते हैं, ठीक है, ताकि जो एडिशनल इनकम है वो जनरेट हो सके, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इसको लेकर जो है हमारे यहाँ पे लॉज क्या क्या हैं, ठीक है। या पहले मैं आपको दिखाई देता हूँ कि मूनलाइट होता क्या है, फिर मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा लॉज, ठीक है। यहाँ पे देखिए, moonlight simply refers to the act of having second job outside one's working hours, ठीक है। ये क्या है, एक सेकेंड जॉब टाइप का होता है जो कि हमारे जो वर्किंग आवर होता है उसके अलावा होता है या फिर उसके अलावा जो हमारी अर्निंग होती है, ठीक है। Moonlight, moonlight has, moonlighting has become the trend of COVID-19, including the lockdown. After that, people allow get more time and opportunity to, to do more than one thing. ठीक है, तो ऑब्वियस ही बात है, लॉकडाउन की वजह से होता क्या है, लॉकडाउन की वजह से हुआ क्या है कि हमारे यहाँ पे ये जो है एक विंडो खोल दिया है, जिसके कारण जो है एक इंडिविजुअल एडिशनल अर्निंग या फिर जो है ज़्यादा एक जॉब जो है कर सकता है, ठीक है, क्लियर। चलिए अब बात कर लेते हैं इससे रिलेटेड लॉज क्या क्या है, ठीक है। सबसे पहला है हमारा Factories Act of 1940 is places the restoration on the double employment of the worker. However, it is limited only to the factories and not the applicable to the companies which are regulated by the Companies Act of 2013. ठीक है, Supreme Court in Glaxo Laboratories Limited versus Labour Court Meerut held that the employee is not empowered to regulate the behavior of worker outside the duty hours. ठीक है, तो जो हमारा एम्प्लॉयर होता है वो ड्यूटी आवर जब ख़त्म हो जाती है तो उसके बाद जो अपना भी जो कहते हैं ना इम्पोज करना पावर कि भैया तू ये कर, तू वो नहीं कर सकता, ठीक है, जैसे वर्किंग आवर ख़त्म हो गया तो एम्प्लॉय अपनी चीज़ें जो अपना ऑर्डर है वो उस पर इम्पोज नहीं करता, कर सकता, सॉरी। ठीक है, दोबारा बोल देता हूँ, इस जो हमारे सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आई थी Glaxo Laboratory versus Limited versus Labour Court Meerut, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि जैसे ही एक इंडिविजुअल के वर्किंग आवर ख़त्म होते हैं तो जो एम्प्लॉयर है, जो मालिक है, वो उस पर अपने ऑर्डर नहीं फोर्स कर सकता। ठीक है, since the moon, moonlighting is not defined under the any state statute status sorry statute, it is subject in the court of interpretation and law of the land. ठीक है, क्लियर। चलिए अब बात कर लेते हैं युवा 2.0 स्कीम। ठीक है, प्रधानमंत्री मोदी जी ने ये जो स्कीम है ये लॉन्च की थी। मैं पहले बता देता हूँ, ठीक है, ये स्कीम का पर्पस क्या है, फिर मैं आपको बताऊंगा कि इसके अंडर में आपको क्या-क्या पॉइंट याद रखने हैं। देखिए ये जो युवा 2.0 स्कीम है ना, ये हमारे यंग ऑथर के लिए चलाई गई है। ठीक है, दोबारा बोल देता हूँ, मैंने विजनाइज की मैगजीन में भी ये स्कीम पढ़ाई थी। ठीक है, ये जो स्कीम है ना, ये हमारे जो यूथ हैं स्पेशली जो नए नए हमारे यंग ऑथर हैं, ठीक है, उनके लिए ये स्कीम चलाई गई है ताकि हमारे यहाँ पे जो इंडिया में जो है यंग ऑथर जो है जन्म ले सके। जन्म इन द सेंस वो इस फील्ड में और ज़्यादा काम कर सकें। दोबारा पढ़ देता हूँ कॉन्टेक्स्ट। देखिए, Ministry of Education, Department of Higher Education launch Yuva 2.0 Prime Minister scheme for mentoring the young authors. ठीक है, ताकि हमारे जो यंग ऑथर हैं उनका मेंटरशिप किया, किया जा सके, उसी को ध्यान में रखते हुए युवा 2.0 जो है स्कीम चलाया गया है। Author mentorship fellowship to train young and budding authors below 30 years of age. ठीक है, तो एज भी याद रखना क्योंकि कई बार प्रीलिम्स में जो है आपसे एज पूछ ली जाती है कि कितनी एज तक के इसमें जो है या लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं, तो याद रखना बिलो 30 इयर्स ऑफ एज जो है इसमें पार्टिसिपेट करेंगे in order to promote reading, writing, book culture in the country. ठीक है, it's a part of India 75 project. ठीक है, तो याद रखना जो हमारा आज़ादी का अमृत महोत्सव था या फिर 75 प्रोजेक्ट है उसी का ये इंटीग्रेटेड पार्ट है। अगर थीम की बात करें तो democracy, institution, event, people, constitutional values, past, present, future in in an innovation and creative manner. ठीक है, तो याद रखना बहुत सारे पीसेस एग्जाम में जो थीम वगैरह है वो पूछी जाती है, तो इंपॉर्टेंट है याद रखना। ठीक है, इंपॉर्टेंस की बात करें तो ऑब्वियसली बात है हमारे यहाँ पे जो राइटर्स की टीम है उनको डेवलप किया जा सकेगा। क्योंकि देखिए जब हमारे यहाँ पे नए यंग ऑथर हमारे यहाँ पे आएंगे, ठीक है, या फिर उनको चांस दिया जाएगा, तो हमारा जो कल्चरल हेरिटेज है स्पेशली इंडिया का, ठीक है, या फिर नॉलेज सिस्टम है, ये भी प्रमोट होगा। और ऑब्वियस सी बात है जब ये चीज़ प्रमोट होगी ना तो इंडिया की जो हमारी सॉफ्ट पावर है ये भी इंक्रीज होगी, ठीक है। अगला हमारा पॉइंट है the window of aspiring youth to articulate themselves in present comprehensive outlook Indian democratic values and domestic as well as international platform, ठीक है। तो इंडिया की जो वैल्यूज़ हैं उनको इनकलकेट कर सकते हैं डोमेस्टिक या फिर इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे, अगर वही जो हमारे ऑथर हैं वो और जो है मतलब सक्सेस जो हमारी या फिर सक्सेसफुल होते हैं फ्यूचर में, तो हमारी जो इंडिया की डोमेस्टिक वैल्यूज़ हैं, ठीक है, या फिर डोमेस्टिक लेवल या फिर इंटरनेशनल लेवल पे उसको रिफ्लेक्ट करेंगे। और अगर बात करें इम्प्लीमेंटेशन की, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे याद रखना कि जो हमारा नेशनल बुक ट्रस्ट है और हमारा मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है, ये दोनों के दोनों ही मिलके इसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। या फिर दूसरी भाषा में बोलूँ तो जो हमारा नेशनल बुक ट्रस्ट है ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंडर में इसको इम्प्लीमेंट कर रहा है, ठीक है, क्लियर। अब बात कर लेते हैं next topic, that is over 69% household constructed under the Pradhan Mantri Awas Yojana in rural India are owned by women, ठीक है। तो ये जो कॉन्टेक्स्ट है ये आपको यहीं पता लग गया है कि हमारे यहाँ पे जो प्रधानमंत्री आवास योजना के अंडर में जितने भी हाउस कंस्ट्रक्ट किए गए हैं उसमें से 69% हाउस होल्ड ऐसे हैं जिनको वेमेन ओन करती हैं डायरेक्टली, ठीक है। ये तो कॉन्टेक्स्ट आपने समझ लिया। अब बात कर लेते हैं हमारी डायरेक्ट स्कीम के बारे में, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, ठीक है। ऑब्जेक्टिव यही है कि हमारे यहाँ पे 2022 तक सभी को स्पेशली रूरल एरिया में जो भी रह रहे हैं, ठीक है, या फिर जिनकी लिविंग कंडीशन अच्छी नहीं है, उनको पक्का मकान जो है गवर्नमेंट प्रोवाइड कर सके, ठीक है, यही इसका मेन पर्पस है। टारगेट यही है कि जो गवर्नमेंट, गवर्नमेंट जो है 2022 तक 2.95 जो करोड़ हाउस है उसको कंस्ट्रक्ट करेगी with, with all basic amenities, for example toilet, kitchen, जो भी हमारे एक हाउस में होनी चाहिए वो गवर्नमेंट ट्राई करेगी सारी की सारी चीज़ें जो हैं एक सिटीज़न को प्रोवाइड करे, ठीक है। शेयर मतलब जो कॉस्ट की बात करें तो वही है फंडिंग पैटर्न जो मैंने अभी समझाया कि जो स्टेट है, जो हमारे जो मतलब स्मॉल स्टेट है उनके लिए है हमारा 100% स्पेशली यूनियन टेरिटरीज के लिए, ठीक है, और जो हमारे नॉर्थ ईस्टर्न है उनके लिए हमारा 90-10, ठीक है, और जो हमारे दूसरे स्टेट हैं उनके लिए 40-60, ठीक है। तो याद रखना। और सॉरी मैंने एक चीज़ और गलत बोल दी, ठीक, यूनियन टेरिटरी का मेंशन नहीं है, ठीक है, मेरे दिमाग से निकल गया, यूनियन टेरिटरी का मेंशन नहीं है, तो याद रखना। हमारा अगर नॉर्थ ईस्टर्न और हिमालयन स्टेट की बात करें तो 90-10, ठीक है, और दूसरे स्टेट की बात करें तो 40-60, ये फंडिंग पैटर्न रहेगा, ठीक है। और अगर बेनिफिशियरी का आइडेंटिफिकेशन की बात करें तो ये जो हमारा सोशल इकोनॉमिक कास्ट सेंसस है, ठीक है, उसके बेसिस पे जो है क्राइटेरिया डिसाइड किया जाएगा कि किस किस को बेनिफिट इस स्कीम का पहुंचेगा, ठीक है। तो याद रखना जो हमारा बेनिफिशियरी का सिलेक्शन होगा वो हमारा सोशल इकोनॉमिक कास्ट सेंसस है 2011 का, उस पे, उसके बेसिस पे होगा, ठीक है। और ये भी याद रखना इसमें जो है 13 पॉइंट रखे गए हैं जिसके बेसिस पे एक इंडिविजुअल को एक्सक्लूड किया जाएगा इस स्कीम से, ठीक है।
और ये भी याद रखना जो इस स्कीम के अंडर में कवर होंगे, ठीक है, वो हमारे जो एम जी नरेगा है उसके अंडर भी बेनिफिट ले सकते हैं, ठीक है। Entitled to 90 days of unskilled labour from M G NREGA, ठीक है। और वो जो है स्कीम के अंडर में सत्तर हज़ार तक का जो है लोन ले सकते हैं बैंक से, ठीक है, ताकि अपने जो हाउस वगैरह हैं उसको कंस्ट्रक्ट करवा सकें, ठीक है। फीचर की बात करें टू प्रोवाइड पक्का मकान, ठीक है, convergence of pipe drinking water, electricity connection, ठीक है। Minimum size of the house had been increase from 25 square metre from 20 metre, ठीक है। अगला हमारा to assist to, uh, the assistance for the construction of toilet be leveraged through the convergence of Swachh Bharat Mission Gramin, ठीक है, जिसको हम S B, S B M G बोलते हैं, एंड एम जी नरेगा, ठीक है। M G NREGA to fund worker to reserve the desertification, ठीक है। तो अगला टॉपिक है हमारा M G NREGA to fund work to reserve desertification. The government is now planning to bring the convergence between M G NREGA and Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana, ठीक है। गवर्नमेंट जो है ऐसा प्लान लेके आ रही है ताकि जो हमारा एम जी नरेगा है और हमारा जो प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना है इनका जो है कन्वर्ज किया जा सके या इनका अमेलगमेशन किया जा सके। अब बात कर लेते हैं डेजर्टिफिकेशन का स्टेटस क्या है हमारे इंडिया में। अगर बात करें मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट की डेटा के हिसाब से, ठीक है, जो 2021 में इन्होंने पब्लिश किया था, इन्होंने बोला था कि हमारे यहाँ पे इंडिया का जितना भी टो-, टोटल ज्योग्राफिकल एरिया है उसमें 30% जो है डिग्रेडेड लैंड है, ठीक है। दोबारा बोल देता हूँ, 2021 में मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट ने जो डेटा पब्लिश किया था उनके हिसाब से जितना भी हमारा ज्योग्राफिकल एरिया है उसमें से 30% ऐसा एरिया है जो डिग्रेडेड है, ठीक है। State, uh, state with more than 50% of land, land areas undergo desertification और डिग्रेडेशन, ठीक है। जितना भी हमारे यहाँ पे स्टेट है, for example states like Jharkhand, Rajasthan, Delhi, Gujarat, Goa, इनका जो 50% लैंड है वो डेजर्टिफिकेशन के थ्रू या फिर डेजर्टिफिके-, डेजर्टिफाइड होता जा रहा है। State with less than 10% of land degradation, Kerala, Assam, Mizoram, Haryana, Bihar, Uttar Pradesh, Punjab, तो ये सारे स्टेट ऐसे हैं जिनका 10% लैंड जो है वो डिग्रेडेड है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं वर्क डन अंडर प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, ठीक है। सबसे पहला हमारा rigid area treatment, drainage line treatment, soil and moisture conservation, ठीक है, rain water harvesting, nursery railing raising, ठीक है, afforestation, horticulture and pasture development, ठीक है। तो ये सारे के सारे जो हैं काम किए जाते हैं अंडर प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। अब बात कर लेते हैं एम जी नरेगा के बारे में, ठीक है। अगर बात करें एम जी नरेगा तो ये एक तरह का जो है लीगल राइट है जो एक इंडिविजुअल को मिला है, या फिर मैं बोलूँ स्पेशली ये राइट टू वर्क जो है हमारे सिटीज़न को मिला है, ठीक है, जिसमें जो हमारी गवर्नमेंट है, सरकार है, वो है जो है मैंडेटरी होता है उनके ऊपर, किसी कोई इंडिविजुअल अगर काम मांग रहा है तो उसको हंड्रेड डेज़ का एम्प्लॉयमेंट गारंटी करना या फिर दिलवाना, ठीक है, ताकि एक इंडिविजुअल जो है अपना क्वालिटी लाइफ एंजॉय कर सके। फॉर एग्जांपल अगर मान लीजिए क्वालिटी लाइफ कैसे जिएगा, जब वो काम करेगा, जब उसके पास अर्निंग आएगी, जब वो अपनी रिक्वायरमेंट पूरी कर सकेगा, ठीक है, तो इसी को तो कहेंगे हम क्वालिटी लाइफ। तो यहाँ पे जो एम जी नरेगा स्कीम है ये एक लीगल राइट देता है या फिर लीगली जो है गवर्नमेंट पे बाइंडिंग होता है, ताकि एक इंडिविजुअल को वो जो है हंड्रेड डेज़ का एम्प्लॉयमेंट गारंटी करवा सके, स्पेशली इन रूरल एरिया, ठीक है, क्लियर। चलिए अब बात कर लेते हैं डेजर्टिफिकेशन होता क्या है। देखिए डेजर्टिफिकेशन मतलब होता है कि आसान भाषा में बताऊं तो जब एक सॉइल का, किसी भी सॉइल का जो उपजाऊपन होता है, जो फर्टिलिटी होता है, ठीक है, वो कम होने लगता है, ठीक है, जो फर्टाइल लैंड होता है उसका जो उपजाऊपन होता है, ठीक है, उसमें जो उपज होने की जो क्षमता होती है वो धीरे धीरे कम होने लगती है। तो हम कहेंगे कि भैया जो लैंड है उसका डेजर्टिफिकेशन होते जा रहा है, ठीक है। और इसके लिए, इसके चलते हमने एक ट्रीटी भी लेके आए थे या फिर एक कन्वेंशन भी लेके आए थे जिसको हम कहते हैं United Nation Convention on Combating Desertification. ये क्या है, एक लीगली बाइंडिंग कन्वेंशन, कन्वेंशन है जो अल्टीमेटली जो पार्टीज़ हैं या फिर जो मेंबर स्टेट हैं उनको अर्ज करता है कि भैया आप जो है जो डिग्रेडेड लैंड होता जा रहा है उसको लेकर आप काम करो, या फिर जो बढ़ता डेजर्टिफिकेशन है उसको लेकर आप मेजर लो, ताकि जो डेजर्टिफिकेशन का जो प्रोसेस है उसको कम किया जा सके, ठीक है। UNCCD addresses particularly arid, semi arid, dry humid area called dry lands, ठीक है। तो ये सबको जो है ट्रीट करने की ये बात कहते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं I N B ministry advisory. I N B issued advisory setting no ministry और no department of the government at the centre, state, union territories and their associated entities should enter into broadcasting and distribution of broadcasting casting activities in future. की एडवाइजरी की बात करें, state broadcasting and their content should it should should do it through the public broadcasting, जैसे example Prasar Bharati and the entities distributing the broadcasting content. Advisory has been issued in the view of, सबसे पहले हमारे जो ट्राई है stands for Telecom Regulatory Authority of India recommendation, ठीक है। फिर अगला हमारा Supreme Court judgment and Cricket Association of the Bengal case. फिर अगला हमारा legal ministry, law ministries legal opinion. फिर अगला हमारा Sarkar Vrijesh committee recommendation that powers the state and broadcasting could not be supported, ठीक है। Power of legislation rests with the centre on issue of the post and telegraph phones, wires, broadcasting etcetera and granting licence in respect to the telegraph and powers. अगला हमारा Political implication on the move, it can impact the Tamil Nadu Kalvi TV, R show cables, Andhra Pradesh government, IPV Kerala channel, ठीक है, एंड काइटी, ठीक है, for education. Under this existing policy guideline government, government universities, colleges, ठीक है, कृषि विज्ञान केंद्र, सर्टेन ऑटोनॉमस बॉडीज, ठीक है, आ, एक सेकंड रुक जाइए, ऊपर कर लेने दीजिए। हाँ, इश and agriculture universities are eligible to set up the community radios, ठीक है। तो ये सारे के सारे जो हमारे इंस्टीट्यूशन है ये कम्युनिटी रेडियो स्टैब्लिश करने के लिए जो है एलिजिबल होंगे। प्रसार भारती की बात करें तो ये हमारे स्टैट्यूटरी ऑटोनॉमस बॉडी हो, बॉडी है, ठीक है, याद रखना, अंडर प्रसार भारती एक्ट, ठीक है। और ये हमारे जो पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टिंग है ये होल्ड करती है, या फिर public broad, public service broad, public service broadcasting जो है ये करती है। अब बात कर लेते हैं ट्राई के बारे में। 1997 में जो है स्टैब्लिश किया गया था अंडर द ट्राई एक्ट, ठीक है, stand for telecom regulatory authority of India act, ठीक है। ये क्या है? TRAI is an independent regulator of telecom business in India, ठीक है, aim to regulate telecom services. फिर अगला पॉइंट है हमारा its mission to create and nurture condition for growth of telecommunication in India, to enable country, uh, uh, to have the leading role in enabling the information society. It also provide fair and transparent environment that promote the level playing field and facilities for the co- competition in the market. It also regular, regularly issue order and director to on various subject as such as tariff, quality services, interconditions, direct to home जिसको DTH कहते हैं services, and mobile number, uh, portability, ठीक है। तो इन सब के लिए जो है एडवाइजरी या फिर जो है ऑर्डर इशू करता है हमारा कौन, telecom regulatory authority of India, जिसको हम ट्राई कहते हैं। ट्राई ऑल्सो फिक्सेस एंड और revise the tariff of for tele telecom services in India, ठीक है। तो हमारे जो टैरिफ या फिर जो हमारा सर्विस वगैरह है, ठीक है, स्पेशली जो हमारे टेलीकॉम सर्विस टैरिफ है उसको रिवाइज या फिक्स करने का काम जो हमारा ट्राई का होता है, ठीक है। तो याद रखना है ये ट्राई के बारे में सारी चीज़ें, स्पेशली बना कब था और इसका मेन पर्पस क्या है और कौन से एक्ट के अंडर में बना था, ठीक है, और ये एक्ट कब आया था, ये सारी की सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। New broadcaster and digital standard association, जिसको एन बी डी एस ए कहते हैं, new broadcaster and digital standard association have imposed a fine of fine of 50,000 on news 18, ठीक है, किस लिए? For violating the ethical and communal standard in the news broadcasting. तो याद रखना एन बी डी एस ए ने 50,000 का जो है इसके ऊपर फाइन इम्पोज किया है, क्योंकि इन्होंने जो है वायलेशन किया था ethical and communal standard in the news broadcasting.
एनबीडीएस के बारे में बात करें तो एक इंडिपेंडेंट बॉडी है, ठीक है, which, uh, reserve the representative of private news channel, current affair and digital broadcaster. Its function may expand to lobbying, promote product, uh, and, uh, secure the interest, including the freedom of speech and expression, news broadcaster, digital news in India and other entities. Competition composition की बात करें तो चेयरपर्सन होते हैं eminent jurist and other member nominated by the majority of NBDS board, ठीक है। अगला है हमारा state should have uniform policy in the law and order, ठीक है। जो स्टेट है उनमें हमारे लॉ एंड ऑर्डर में यूनिफॉर्म पॉलिसी चाहिए, ठीक है, ऐसा हमारे यूनियन होम मिनिस्टर ने बोला है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं स्टेप सजेस्टेड। सबसे पहला है to counter terror activity, activities, each state would have the national investigation agency office by 2024, ऐसा बोला हमारे यूनियन होम मिनिस्टर ने। कौन है हमारे, आपको तो पता ही होगा हमारे होम, होम मिनिस्टर जी कौन है, Amit Shah ji. Centralise data on terror and other, other crimes following the principle of one data one entry, ठीक है। Amendment would be presented in the parliament. Suggestion have been received on revamping the India's IPC and criminal, uh, code of criminal procedure, जिसको सीआरपीसी बोलते हैं। Recently in, in the line of his, uh, broader attempt to introduce the uniform set of pol-, uh, policies across the country, PM have suggested one nation one uniform, uniform for the police forces, ठीक है। तो ये भी याद रखना, हमारे जो होम मिनिस्टर हैं उन्होंने वन नेशन वन जो सॉरी हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने वन नेशन वन, अ, जो हमारे यूनिफॉर्म पुलिस फोर्सेस है उसका कॉन्सेप्ट भी अभी हाल ही में इंट्रोड्यूस किया था, जो कि बहुत ज़्यादा न्यूज़ में भी था, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा फंक्शन ऑफ डिफरेंट एजेंसीज। जैसे एग्जांपल एन आई ए की बात करें तो interested to maintain the national terror database, enforcement directorate की बात करें the database on financial criminal, narcotic की बात करें तो नार्को क्राइम्स के ऊपर, नेट ग्रिड की बात करें तो bring database of 11 agencies on common platform, law and order की बात करें तो स्टेट सब्जेक्ट है, ठीक है, और मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर में आता है, ठीक है, क्लियर। चलिए, who decide the uniform for the uniform of police? The law and order is the part of state subject, both police, police order and police place in the state list में आते हैं, ठीक है, जो कि हमारा सेवन लिस्ट, सेवन शेड्यूल है उसके स्टेट लिस्ट में आते हैं पुलिस और हमारे जो लॉ बनाने या फिर पुलिस वगैरह की जो जितने भी चीज़ें हैं वो सारा का सारा जो हमारा स्टेट सब्जेक्ट में आता है, ठीक है। Variation wise, while police personnel in India are often associated with the colour khaki and their uniform differ varying the degrees और डिफरेंट रीजन। और जो हमारी पुलिस की यूनिफॉर्म है वो हर रीजन के हिसाब से अलग-अलग हो सकती है। फॉर एग्जांपल जो केरला में होगी हो सकता है वो दिल्ली में जो यूनिफॉर्म है वो अलग हो, ठीक है। तो जो यूनिफॉर्म होती है वो अलग होती है हर स्टेट या फिर रीजन के हिसाब से, ठीक है, यूनिफॉर्म अलग हो सकती है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है district development coordination and mentoring committee, जिसको दिशास कहते हैं। Union ministry, union minister doctor Jitendra Singh presided over Disha meeting to review the progress of various centrally sponsored scheme, ठीक है, being implemented in the Kishtwar district. दिशा के बारे में बात करें, district development coordination monitoring committee has been form to ensure the better coordination among all elected representative in the parliament, state legislature and local government. It is a government-wide initiative to seek the promote, participate and the government and deliberate deliberate democracy. ठीक है, ऑब्जेक्टिव की बात करें, seeks to achieve this facilitating a quarterly review the all development activities in the district level. ठीक है, तो दिशा स्कीम जो हमारे चलाई है इसका पर्पस यही है कि जितने भी हमारे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ हो रही हैं उनको मॉनिटर करना या फिर क्वार्टरली उनको जो है फैसिलिटेट करना कि कैसे काम हो रहा है या फिर रिव्यू करना उन चीज़ों को कि क्या क्या हुआ है, क्या क्या और करने को। तो ये सारा का सारा करने का जो है इस दिशा का हमारा इनिशिएटिव इसीलिए चलाया गया है ताकि जो हमारी डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ हो रही हैं उनका मॉनिटरिंग या फिर उनका रिव्यू किया जा सके। चेयरपर्सन की कमेटी की बात करें तो हमारे जो एमपी हैं लोकसभा में, ठीक है, जो हमारे सबसे सीनियर हैं वो इसके मेंबर होंगे। फिर और बाकी जो नॉमिनेट जो मिनिस्टर ऑफ रूरल डेवलपमेंट है उसके द्वारा जो हमारे नॉमिनेट किए जाएंगे। ठीक है, Disha committee meeting will be held on quarterly basis. ठीक है, तो याद रखना इसकी जो मीटिंग होगी वो क्वार्टरली बेसिस पे होगी। District collector is responsible for conveying the meeting, जो हमारा मीटिंग वगैरह जो है ये ऑर्गेनाइज करेंगे हमारे डिस्ट्रिक्ट के कलेक्टर। ठीक है, समझ आया। चलिए अब जो हमारा अगला है डोपिंग वायलेशन। कंपल Kamalpreet Kaur 26 year old Indian discus however the thrower thrower banned for 3 years after set positive prohibiting the substance in the this earlier. ठीक है, तो कहने का मेरा मतलब ये है कि जो कमलप्रीत कौर हैं, ठीक है, 26 साल की हैं ये, और ये जो है डोपिंग डोपिंग वगैरह जो है ये कर, करती पाई गई थी, जिसके लिए जिसके चलते इन्हें इनको जो है 3 साल के लिए बाहर कर दिया गया। ठीक है, according to athlete integrity unit जिस, जिसको हम ए आई यू कहते हैं, for a world athlete 62 athlete Indian athlete have been caught doping in possession of banned substance. ठीक है, अगर बात करें रशिया जो है, रशिया हमसे ज़्यादा है, ठीक है, 87 जो है केसेस यहाँ पे वायलेशन के मिले हैं, ठीक है, डोपिंग के। ठीक है, और रशिया के बाद इंडिया दूसरा कंट्री है जिसमें डोपिंग के केसेस सबसे ज़्यादा देखने मिले हैं। वर्ल्ड एंटी डोपिंग कोड के बारे में बात करें, state an athlete is required to provide a sample at a time when at, at any place or and, uh, and doping organization that command the authority to carry out anti-doping activities in the country. An international event, the organization and the organizer is expected to carry out the testing. For example, the International Olympics Committee, जिसको IOC बोलते हैं, in case of Olympics, if tested positive to intake any banned substance, individual player upon the decision organization body is not only liable disqualify but and also stand to the fortifies in all medal and point and prize. ठीक है, तो कई बार अगर हो, पक, कोई इंडिविजुअल पकड़ा जाता है अगर डोपिंग वगैरह करते हुए, तो उस ना सिर्फ उसको बैन कर दिया जाता है बल्कि उसके जितने भी मेडल या फिर प्राइजेज या फिर पॉइंट वगैरह उसने कमाए हैं उनको भी जो है ख़त्म कर दिया जाता है, फिर उनको जो है डिस्qualify या फिर उनको ख़त्म कर दिया जाता है, सिंपल सी बात, ठीक है। The punishment does not apply to other competition that athlete participate in unless it is established that same drug were used after the performance of capability and other competition too, ठीक है। तो दूसरे अगर प्रोग्राम में भी या फिर दूसरे कंपटीशन में भी किया है तो उससे भी इन जो प्लेयर है उसको बैन कर दिया जाता है, ठीक है। As a team sports in case of two और more member of the team are found violating anti doping code, the entire team could forty five point और प्राइजेस will be disqualify. अगर मान लीजिए दो या दो से ज़्यादा जो बंदे हैं वो पाए जाते हैं एंटी डोपिंग वगैरह करते हुए, तो पूरी टीम को जो है डिस-, डिस्क्वालीफाई वगैरह कर दिया जाता है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं व्हाट इज़ वाडा। 1999 में स्टैब्लिश हुआ था as independent anti doping agency responsible for facilitating education, scientific research, development of anti, anti doping activities, ensuring compliance with the world anti doping code, ठीक है, जिसको डब्ल्यू एस डी सी बोलते हैं, ठीक है। India has the national anti doping agency जिसको नाडा कहते हैं, ठीक है। व्हाट इज़ डब्ल्यू ए डी सी, ठीक है, एक is the fundamental and universal document detecting the terms and administrative of jurisprudence and per, uh, pertaining to all anti doping activities, ठीक है। तो इसी के साथ जो हमारा, अ, जो हमारा गवर्नमेंट स्कीम वाला जो पॉइंट या जो पोर्शन था वो ख़त्म होता है। इसके बाद हम इंटरनेशनल न्यूज़ और ऑर्गेनाइजेशन की बात करें। Till then stay tune, thank you.